अस्सलाम वालेकुम, I am Bilal Saeed from ComfortAreena YouTube channel. Viewers, इससे पिछले वीडियो का लिंक इसी वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में मौजूद है, उस वीडियो को आप देखिएगा और उसके बाद आज की वीडियो कंटिन्यू कीजिएगा। पिछली वीडियो के पहले हिस्से में हमने बनाया था एक छोटी सी एप्लीकेशन जावा के अंदर, जिसमें हमने इवेंट हैंडलिंग का तरीका सीखा था। इस तरह से हमारे पास एक विंडो थी, यहाँ पर एक बटन था, बटन को हमने यहाँ पर क्लिक किया तो यहाँ पर हमारे पास मैसेज आया था। ये था बटन के क्लिक का इवेंट। आज की इस वीडियो में हम देखेंगे कि हम माउस का जो इवेंट है उसको किस तरह से हैंडल कर सकते हैं और उसके बाद जो हमारी विंडो है उसके ऊपर हम किस तरह से इवेंट को हैंडल कर सकते हैं। विंडोज़ ओपन करने पर, विंडोज़ क्लोज़ करने पर, विंडोज़ को मिनिमाइज़ या फिर दोबारा से ओपन करने पर जो इवेंट्स जनरेट होते हैं उनको आज की इस वीडियो में हम देखते हैं। तो यहीं से हम कंटिन्यू कर लेते हैं। यहाँ पर था हमारे पास ये जे बटन, इसको हम हटा देते हैं। हमें यहाँ पर एक लेबल चाहिए होगा, इसका नाम रख लेते हैं एल बी वन और इसको इस तरह से यहाँ पर कर लेते हैं। और यहाँ पर भी उसी तरह से इसको हटा के जे लेबल को इनिशियलाइज़ कर लेते हैं। एल बी वन आ जाएगा और यहाँ पर आ जाएगा न्यू जे लेबल। यहाँ पर इसको हम स्मॉल एल में ही लिख लेते हैं। अब हमने यहाँ पर इन दोनों लाइनों को हटाना होगा और हमें अपने कंटेनर में ऐड करवाना होगा ये वाला लेबल जो कि है एल बी वन, और उसके बाद कंट्रोल एस से सेव करेंगे। अब यहाँ पर जो इम्प्लीमेंट्स है इसको हमने यहाँ से हटा देना है। अब हमने यहाँ पर जो इंटरफेस लेना है वो है माउस का। तो जावा के डॉक्यूमेंटेशन में चलते हैं। माउस के लिए हमारे पास दो किस्म के इंटरफेसेस मौजूद हैं। एक है माउस लिसनर, इसके अंदर पांच मेथड्स मौजूद हैं, mouse click, mouse entered, exit, pressed और रिलीज्ड। दूसरा माउस का है हमारे पास माउस मोशन लिसनर, जिसके अंदर दो मेथड मौजूद हैं, माउस ड्रैग और माउस मूव्ड। तो हम ये जो माउस मोशन लिसनर है इसको यहाँ पर इम्प्लीमेंट करेंगे, यहाँ पर पेस्ट करेंगे। क्लास का जो नाम है उसको भी हम यहाँ पर चेंज कर देते हैं और यहाँ पर हम लिख लेते हैं माउस इवेंट टेस्ट, और इसी को हम यहाँ पर यहाँ से कॉपी करेंगे और अपने यहाँ पर भी इसी को हम पेस्ट करेंगे इस तरह से। तो यहाँ पर ऐसे करने के बाद आप देखिएगा यहाँ पर ये रेड लाइन आ रही है। इसका मतलब ये है कि जो हमने इंटरफेस लिया है उसके मेथड्स को भी हमने यहाँ पर नहीं लिखा। तो ये माउस क्लिक का जो मेथड है इसको यहाँ से हटा देते हैं। आप देखिए कि ये जो दो मेथड हैं इनको हम यहाँ पर लिख लेते हैं। उसी तरह से लिखेंगे पब्लिक वाइड माउस ड्रैग्ड आ जाएगा, उसके अंदर माउस का इवेंट आ जाएगा और ये आ जाएगा ई, और इस तरह से हम इसको लिख देंगे। उसके बाद इसी को हम यहाँ से कॉपी करके करेंगे नीचे पेस्ट, और यहाँ पर माउस ड्रैग की जगह जो दूसरा इसका इवेंट है या मेथड है वो है माउस मूव्ड, उसको हम इस तरह से ले लेंगे। तो जैसे ही हमने ये दो मेथड यहाँ पर लिखे हैं, आप देखिएगा ये जो रेड लाइन थी एरर वाली ये यहाँ से हट चुकी है। तो अब हम इसके अंदर अपना जो कोड है उसको लिख देंगे। बहुत आसान कोड है। पहला लिखेंगे इंट एक्स और लिखेंगे ई डॉट गेट एक्स इस तरह से, और दूसरा हो जाएगा हमारे पास वेरिएबल वाई और हम ये ले लेंगे ई गेट वाई इस तरह से। ये जो ई है ये एक इवेंट है जो कि यहाँ पर हमारे पास इसमें आ चुका है। अब हम इसको अपने जो लेबल होगा उसके अंदर शो करवा देंगे सेट टेक्स्ट के ज़रिए से, लिख देंगे यहाँ पर ड्रैग्ड एट और यहाँ पर हम इसको कॉन्कैटिनेट करवा देंगे एक्स के साथ और उसके बाद हम एक कोमा लगा के इसको हम जो वाई है वो भी यहाँ पर दे देंगे। इस तरह से सिंपल काम है, इसी को हम कॉपी कर लेंगे। कॉपी करके यहाँ पर पेस्ट करेंगे और यहाँ पर हम जो लफ्ज़ है उसको लिखेंगे मूव्ड एट। इतना काम करने के बाद सेव करेंगे। अब हमारा जो स्टेप नंबर थ्री है वो ये है कि हमने जो अपना फ्रेम है उसको हुकअप करना है अपने इस मेथड के साथ। तो यहाँ पर हम लिखेंगे ऐड माउस मोशन लिसनर और इसके अंदर हम दिस पास करेंगे। यानी कि मतलब ये है कि हमारे जो मेथड्स वगैरह हैं वो इसी क्लास के अंदर मौजूद हैं। माउस मोशन लिसनर यहाँ पर हमने लिखना है। अब इतना काम करने के बाद हम ऐसे करते हैं कि ये जो हमारे जे फ्रेम और जे लेबल हैं इसको हम यहाँ से कट करते हैं और यहाँ पर पेस्ट कर देते हैं। कंट्रोल एस कर लेते हैं और अब इसको यहाँ से स्टार करके देख लेते हैं। तो अब देखिए कि ये हमारे पास जो है विंडोज़ आ गई है। अब हम ये माउस को मूव कर रहे हैं तो आप गौर कीजिए, जैसे जैसे माउस मूव हो रहा है तो इसके जो कोऑर्डिनेट है वो चेंज हो रहे हैं। पहले एक्स कोऑर्डिनेट है, अब देखिए, और अगर ये इस तरह करेंगे तो ये वाई कोऑर्डिनेट और इस तरह करेंगे तो दोनों कोऑर्डिनेट चेंज होंगे। अगर हम अपनी क्लिक को दबा कर करेंगे तो ये ड्रैग का जो इवेंट है वो यहाँ पर आ रहा है। तो ये था माउस का मोशन लिसनर। इसी के अंदर हम देख लेते हैं अपनी विंडो के लिसनर को। तो विंडो के लिसनर को हम इसी के अंदर ही करते हैं, कोमा डाल देते हैं यहाँ पर और यहाँ पर लिख देते हैं विंडो लिसनर। अब आप देखिए जैसे ही हमने यहाँ पर विंडो लिसनर लिखा है, यहाँ पर ये एक एरर जनरेट हो गया है और ये हमें यहाँ पर बता रहा है इसकी डिटेल कि यहाँ पर जितने भी मेथड्स हैं उनको ज़रूर आपको लिखना पड़ेगा। तो हमारे पास यहाँ पर टोटल सात मेथड्स हैं। जावा के डॉक्यूमेंटेशन में भी देख लेते हैं, यही चीज़ आप देख रहे हैं। यहाँ पर हमारे पास विंडो लिसनर में एक दो तीन चार पाँच छः सात, ये सात के साथ हमें जो मेथड्स हैं उनको लिखना पड़ेगा, चाहे हम इनमें कोड लिखें या ना लिखें। तो मैंने यहाँ पर ये लिख के रखे हैं, इनको हम यहाँ से कॉपी कर लेते हैं और यहाँ पर आकर हम इसको इस तरह से पेस्ट करवा देते हैं। तो अब देखिए कि ये जो हमारे पास यहाँ पर सात मेथड्स हैं, एक दो तीन चार पाँच छः सात। यहाँ पर है विंडो क्लोजिंग, यानी कि क्लोज होने से पहले जब हम अपना बटन दबाएंगे क्लोज वाला, उस वक्त आइकोनिफाइड और ओपनड और एक्टिवेटेड, डी आइकोनिफाइड और डीएक्टिवेटेड। तो ये जो है इनको इकट्ठा कर लेते हैं। इसका मैं आपको यहाँ पर मतलब बताता हूँ अभी थोड़ी देर में। तो ये क्या चीज़ है, आप देखिए कि जो हमारा पहला है, हम यहाँ पर जो विंडो क्लोजिंग है यहाँ पर हम एक कोड लिख लेते हैं। तो ये हमारा कोड है, इस तरह से एक मैसेज बॉक्स शो होगा और वो बताएगा हमें गुड बाय। तो इसको हमने अब हुकअप भी करवा लेना है। यहाँ पर इस तरह से करेंगे कि हम इसी को कॉपी करके यहाँ पर लिख लेते हैं ऊपर और यहाँ पर लिख लेते हैं ऐड विंडो लिसनर, ताकि हमारी जो विंडो है उसके ऊपर ये दोनों लिसनर अप्लाई हो जाएं। तो आइए इसको यहाँ से करते हैं स्टार्ट। तो आप देखिए कि यहाँ पर ये माउस और ड्रैग के इवेंट काम कर रहे हैं। इसको जब हम क्लोज़ करेंगे तो ये मैसेज हमारे पास आया है गुड बाय। इसी तरह से जो आइकोनिफाइड और डी आइकोनिफाइड है, ये क्या चीज़ है, आप देखिए कि इसको मैं यहाँ से कॉपी करके यहाँ पर पेस्ट करता हूँ और यहाँ पर भी पेस्ट करता हूँ। अब ये है आइकोनिफाइड, तो इसको हम इस तरह से कॉपी करके यहाँ पर डाल देते हैं ताकि हमें पता चल सके, और यहाँ पर डाल देते हैं हम इस तरह से डी आइकोनिफाइड ताकि हमें अंदाज़ा हो सके ये क्या चीज़ है। रन करते हैं। अब आप देखिए कि ये हमारे पास चीज़ें वैसे ही काम कर रही हैं। अब हमने इसको मिनिमाइज़ किया है तो आप देखिए कि आइकोनिफाइड मतलब क्या कि ये चीज़ मिनिमाइज़ हो गई है और इसका आइकॉन यहाँ पर नीचे हमारे पास आ गया है। ओके, इसको जब दोबारा से हम ओपन करेंगे तो ये देखिए कि डी आइकोनिफाइड यानी कि आइकॉन से जो हमारी असल विंडो है वो खुल चुकी है। तो इस तरह से हम अपने विंडोज़ इवेंट और अपने माउस के इवेंट्स को कंट्रोल कर सकते हैं। तो उम्मीद है आपको आज की वीडियो पसंद आई होगी। इसको लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा और हमारे चैनल ComfortAreena को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा। It is Bilal Saeed signing off. अल्लाह हाफिज़।